इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, Windows 10 में Local Account से कैसे Sign In करते हैं, इसके लिए सबसे पहले, Windows पर क्लिक कर, Setting पर क्लिक करते हैं, और आप Accounts पर क्लिक करते हैं, आप देख सकते हैं लिखा है, Sign In with Local Account, Steed, इस पर क्लिक करते हैं, Next पर क्लिक करते हैं, और आप यहाँ पर Pin टाइप करते हैं, यूजर नेम में कोई भी यूजर नेम टाइप कर सकते हैं, और आप चाहें तो Password भी टाइप कर सकते हैं, Next पर क्लिक करते हैं, और आप Sign Out and Finish पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद आपका Computer Sign Out होकर फिर से स्टार्ट होगा, और Local Account में Change हो जाएगा, इस वीडियो के अंत में, मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ है तो, लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि नए वीडियो की notification मिल सकें, थैंक्स वर वाचिं बाइ